दोसे ट्रिक आदी है तो यह जो हमारी कढ़ाई है यह चल गए थी तो हमने इसे वाकी तो साफ किया लेकिन यहां से यह रह गया तो अब इसको हम कैसे चुड़ाएं तो इसके लिए हम इसमें तोड़ा सा कॉलगेट लगाएंगे और कॉलगेट जो होता है वह बहुत इच्छ होता है वह ले लिया है हम पानी डाल देते हैं और पानी डालने के बाद इसके पर से इसे अच्छी से हम रगड़ेंगे और इस तरह से मसल मसल कर हमारी कढ़ाई बिल्कुल क्लीन हो जाएगी और कॉलकेट की साहिता से यह निशान चल्दी से हटने लगा है तो देख सकते है कितना काल अपन निकल कर आया है और तो आप मेरे चनल पर नए है तो मेरे चनल को जड़ो से सब्सक्राइब पीचेगा और मेरे वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीचेगा अब हम इस कढ़ाई को दो लेते हैं तो हमारी कढ़ाई बिल्कुल साफ हो गई है तो देख सकते हैं साफ करने के लिए तो आप वीडियो में देख सकते हैं इस बडूप को लगा देने के बाद इसी हमें एक दो मिनट देना है और उसके बाद इसे हम या तो आप बेकार प्राला वा तूद ब्रस ले या फिर आप अपने तवे को साफ कीजीगा यह बहुत यूसफल कि टृट है तो आप इस जरूर से फूलो कीजेगा और फ्रेंड्स देश के किस कोने से मेरे वीडियो को देख रहे हैं? तो आप मुझे comment section में जरूर से पताएगा, मुझे सुन करके बहुत अच्छा लगेगा, मेरी video पसंद आए तो अब यह अगली ट्रिक आती है हमारी जो हमारे disposal डबे निकलते हैं, जब हम कोई सब्ची बगारा मंगाते हैं, तो उसमें डबे अकसर निकल आते हैं, तो हमें फै पो में आप अपने रांस्ते को रख सकते हैं, तो हमारी जो लड़ू बच गाए थे हम ले इसमें रख दिये हैं, तो इसलिए जो डबे होते हैं यह हमारे बहुत यूजफूल हो सकते हैं, आप इने बिल्कुल बीना फैके, अब यह अगला डबा है हमारा, तो यह थो थो थ सकते हैं, इसे छूटो सक एक बनाना होता है, वह इसमें बहुत आसानी से बन जाता है, तो आप यह डबे भी बिल्कुल ना फैके, और यह जो गोल वाले डबे इस तरह के निकल आते हैं, तो इने भी ना फैके, और इसमें हम अपने भगवानची के कप्रों को से पर के रख की है, और इस तरह से आप पहले तो यह लगा दें और उसके उपर इन ड्रेस के ऐसे गोल-गोल सेव में रख सकते हैं, तो इस तरीके से हमारे जो काना जी है, ना उनकी ड्रेस भी अच्छे से रखी रहेंगी, ना तो गंदी होएंगी, और ना हमें ढूनने में परेसान यह यदि हम किसी परनी बगरा में बान देते हैं, तो वह हमें मिलती नहीं है, यह हमारे काना जी की कैप है, जो हमने गर पर ही बनाई है, और यह हमारी भजन की माला है, इसे भी हम इसी में रख देते हैं, तो इस तरह ऐसे आप इस तरह की गोल-डबों को यूस कर सकते हैं, यह सरसो थोड़ी सी हो जाती है तो जो इसकी डंडिया होती है उन्हें हमें कैसे चीलना है तो सबसे पहले तो यह जो दोड़ा बत्ते लगे होते हैं उन्हें निकालना है और उसके बाद हमें इस तरीके से चाकू से इसकी जो डंडिया होती है उन्हें इस तरह से चीलना है जैसा बाद आप देखेंगे फ्रेंड बिल्कुल सौफ्ट सरसो अंदर से निकली है और हमें थोड़ा सा मोटा इसके काट रहे हैं क्योंकि क्योंकि इन उपालकर के मिक्सर में ही पीसना है इस तरह से थोड़ा मोटा मोटा भी इसे काट सकते हैं लेकिन हाथ इंके नाए तो इसलिए हमें सरसों के जो गांडल होती है इने छील का बनाना है तो इस तरह से हमारा सांग जन्दी से तयार हो जाएगा और बहुत ही सफाई से बनेगा तो आप फ्रेंड सी जरूर से फूल कीजिएगा